आप सभी का स्वागत है O P G six nine YouTube channel में। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और सब्सक्राइब कराने में मदद करें। आज मैं जो वीडियो लेकर के आया हूँ वो वीडियो है आपके तनाव पर। तनाव, समस्या, क्रोध, इनसे हम कैसे बचें और अपने जीवन को कई बार मुश्किल में डाल देते हैं। तो इसके लिए जब भी आपको तनाव हो, समस्या हो, क्रोध हो, तो शांत रह करके ये जो मैं उपाय बता रहा हूँ वो देखिए, 110% बहुत ही फायदेमंद है, मनोवैज्ञानिक रूप से ये कारगर सिद्ध होगा। पहला जो उपाय है उसका नाम है आइडेंटिफिकेशन। आइडेंटिफिकेशन ये क्या होता है? आइडेंटिफिकेशन ये मत ये होता है आत्मीकरण। इसका नाम है आत्मीकरण। ये क्या काम करता है? जैसे कोई आदमी होता है ना, आदमी को परेशानी हुई, ठीक है, वो अपने बड़े भाई या जो पद पर होते हैं, नेता हो सकता है, ठीक है, भाई हो सकता है, कोई पुलिस में है, उसका बहाना दे करके अपने मन को शांत करते हैं। तो ये आइडेंटिफिकेशन है। ये आपको पद की, पद का रोब भी दिखा करके लोग शांत कर लेते हैं अपने आप को। तो ये आइडेंटिफिकेशन का नियम है, ठीक है ना, ये पहला नियम। अच्छा, इसके बाद है स्केप्स। स्केप, स्केप का मतलब होता है बचना। जो भी समस्या होती है उस समस्या से छुटकारा पाने के लिए लोग बचते हैं, उससे हमें बचना चाहिए। जैसे कोई डांट फटकार पड़ जाए तो एक बार शांत रह करके बच लें, ठीक है। तो ये सबसे दूसरा महत्वपूर्ण रूल। इसके बाद होता है डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट का मतलब ये हुआ कि जगह बदलना। जिस जगह आप बैठे हो उस जगह से उठ करके दूसरी जगह चले जाइए, दूसरे रूम में चले जाइए, आपका मन थोड़ा शांत हो जाएगा। ये डिस्प्लेसमेंट का सिस्टम है। इसके बाद होता है उदात्तीकरण। उदात्तीकरण, उदात्तीकरण जैसे तुलसीदास जी थे, वो अपने पत्नी के लिए अपने ससुराल गए और पत्नी ने फिर उसको डांट दिया, है ना, डांट दिया तो उस दिन के बाद उन्होंने वो कार्य बंद कर दिया। उस पत्नी को त्याग करके वो फिर राम के धुन में समा गए, ठीक है ना। तो इस तरीके से भी आप अपने समस्या से मुक्त हो सकते हैं। इसको बोलते हैं सब्लिमेशन। क्या बोलते हैं? सब्लिमेशन।
सब्लिमेशन, सब्लिमेशन उपाय। जिस कार्य के लिए आपको डांट पड़ी है, जिस कार्य के लिए आपको तनाव है, वो कार्य बंद कर दीजिए, ये काम उस पर करेगा। अगला जो नियम है वो है प्रोजेक्शन, यानी प्रक्षेपण करना। प्रक्षेपण का मतलब होता है बहाना बनाना, बहाना बनाना, ठीक है। तो वो प्रक्षेपण करता है बच्चा भी इस तरीके का कार्य ये मैंने किया नहीं। कई बार अलग-अलग प्रोसेस के रूप में बच्चों को डांट पड़ती है तो वो प्रोजेक्शन करते हैं, बहाना बना करके भी अपने आप को, मन को शांत कर सकते हैं, किशोर, स्टूडेंट, सभी प्रकार के लोग। इसके बाद होता है दमन, अपनी इच्छा का दमन करना। कोई इच्छा हुई उस पर डांट पड़ गई तो उसका दमन कर लो, अपने आप को कंट्रोल करना, वो दमन कहलाता है। समन वो होता है जो हुआ सो हुआ, जो हुआ सो हुआ। ये कहते हैं कि भगवान की यही मर्जी थी, ऐसा कह के भी अपने आप को समन कर सकते हैं, ठीक है ना। दमन अपने इच्छा का दमन करना दमन कहलाता है, और समन का मतलब होता है जो हुआ सो हुआ, भगवान पर डाल देना, तो वो आपका समन कहलाता है। इसके बाद है आपका रेशनलाइजेशन, युक्ति करना, उससे संबंधित कोई दूसरी युक्ति बिठाना, ठीक है, युक्ति या उसको उपाय कह सकते हैं, अन्य उपाय खोजना, वो होता है आपका युक्तिकरण के अंदर। उसके बाद में आपका रेशनल, रेशनल ये होता है समझौतावादी। समझौतावादी का मतलब होता है आप चाय पी रहे थे, चाय आपको मिली नहीं, फिर आप कॉफ़ी पी करके अपने आप को शांत करें, वो तनाव आपका दूर हो जाएगा। जो उसका ऑप्शन होता है ना, उस हिसाब से वो वर्क कर सकता है, ये आपका समझौतावादी, ठीक है। उसके बाद में कंपेंसेटरी, ये क्षतिपूर्वक उपाय होता है। क्षतिपूर्वक का मतलब ये हुआ, कोई जैसे छोटे कद की लड़की है तो वो बड़े-बड़े सैंडल पहन लेगी, ठीक है, सैंडल पहन करके अपने आप को क्षति की पूर्ति कर सकती है, तो ये क्षतिपूर्वक उपाय होता है। जैसे कोई अलग कलर का होता है तो वो अलग-अलग कलर के बाल कलर करवाना, ये जैसे बूढ़े बुजुर्ग अपने करते हैं, तो वो भी एक क्षतिपूर्वक उपाय है। तो ऐसे करने से भी तनाव कम होता है। अगला उपाय आपका डेनियल ऑफ रियलिटी, यानी वास्तविकता को अस्वीकारना, जो वास्तविक कंडीशन है उसको अस्वीकार करना। जैसे मान लो कबूतर होता है, आपने देखा होगा कबूतर, है ना, कबूतर क्या करता है, वास्तविक स्थिति को देखे नकार देता है कि ठीक है मेरे पास में कोई नहीं, बिल्ली आती है तो वो आंख बंद कर लेता है। तो ये डेनियल ऑफ रियलिटी होती है, वास्तविकता को अस्वीकारना, बच्चे को जब भी हम डांटते हैं तो वो कहता है कि ये ना, ये कार्य तो मैंने किया ही नहीं है, तो वो डेनियल ऑफ द रियलिटी का उपयोग करता है वो अपने मन को शांत रखने के लिए। उसके बाद में रिएक्शन, ये रिएक्शन है ये थोड़ा सा सही नहीं रहता, रिएक्शन विपरीत रचना होती है। जैसे कोई आपको डांटे तो उसके सामने मुस्कुराना चाहिए, ठीक है, ये मुस्कुरा दिया, इसको डांट रहे हैं तो किसी आ, अच्छा कोई अच्छा कार्य कर रहा है और उसके बावजूद डांट मिली तो वो उसको क्या करता है, रि, रिएक्शन भी कर सकता है। विपरीत मनोरचना, जब कोई गांधी जी वाला उपाय है, इसको गांधी जी का उपाय कहते हैं कि एक किसी ने एक थप्पड़ मारा तो दूसरी तरफ गाल कर दो, तो ये आजकल चलता नहीं है, विपरीत मनोरचना है ये। गांधी जी का विचारधारा के लोग इसको ऐसा फॉलो कर सकते हैं, विपरीत रचना बनाना। अच्छा, इसके बाद इन सभी उपायों के बाद आपके प्रत्यक्ष उपाय आते हैं। प्रत्यक्ष उपाय जो होते हैं ना, बहुत डेंजरस होते हैं, तो इनके लिए कभी भी तनाव में इन चीज़ों का उपयोग आपको नहीं करना चाहिए, मैं यही सलाह दूंगा। क्योंकि ये जो उपाय होते हैं ना, इसमें से कुछ उपाय होता है, एक उपाय ये तो सबसे बेस्ट रहेगा ही, मैं बता दूंगा सबसे बेस्ट उपाय भी कौन सा है, परंतु प्रत्यक्ष उपायों में से ना ही करें तो बेटर रहता है, क्योंकि ज़्यादा तनाव हो सकता है इससे। परंतु अब बाधा को नष्ट करना, जो बाधा उत्पन्न हुई है उसी को नष्ट कर दो, तो ये वो समस्या का समाप्त करना। कई लोग देखते हैं कि ज़्यादा तनाव होते हैं तो देह लीला जीवन लीला भी समाप्त कर देते हैं, तो ये उपाय मनोवैज्ञानिक तरीके से थोड़ा सा सही नहीं रहेगा, ठीक है ना। कार्यविधि में परिवर्तन कर लें, हाँ, जिस कारण से आप वो सफलता नहीं अर्जित कर रहे हैं तो उस अपनी अपनी कार्यविधि में परिवर्तन जरूर कर सकते हैं। अन्य मार्ग खोज लेना, जैसे कोई पढ़ने वाला है वो अगर हिंदी नहीं ढंग से पढ़ रहा है तो वो संस्कृत को जोर दे ले, अंग्रेजी नहीं है तो फिर गणित पर जोर दे, तो इस प्रकार से अपने मार्ग में थोड़ा कार्यविधि में परिवर्तन कर सकते हैं। सबसे बेस्ट इन सभी उपायों के अंदर मैं ये कहूँगा कि जो विश्लेषण होता है ना, वो सबसे बेस्ट होता है। इसके अंदर क्या होगा भी, अब उसके कार्य कार्य और कारण, इस पर ध्यान दें, ठीक है ना। ये कार्य हुआ है वो किस कारण से हुआ है, ऐसा क्या हुआ, उस कारण के बारे में थोड़ा विश्लेषण करें, उसकी तोड़ जोड़ करें भी, ठीक है, ऐसा करने से ऐसा होता है, ऐसा करने से ऐसा होता है। तो विश्लेषण करने से समस्या का समाधान होता है, ठीक है। तो ये कुछ उपाय थे जो हर उम्र हर व्यक्ति के लिए उपयोगी होते हैं, आपको इनके बारे में ध्यान होना चाहिए। और और भी कोई है जो मतलब तनाव से ग्रसित हैं तो उस तनावग्रसित व्यक्ति के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद वीडियो है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद सर।